भाई किसी को अपनी शादी का खर्चा सुनकर सदमा लग सकता है? लग सकता है! बताऊंगे आपको आज केस वीडियो में और ये भी बताऊंगे कि अपनी दमदार वापसी करने के लिए कौन तयार है? हाई गाईज मैं हो सुहानी है और आप देख रहे हैं फिल्मी चाट गल बॉलिबूट टॉफ फाइब में आज सबसे बड़ी ख़बर ही है कि भाईया निक जॉनस यानि के प्रियंका दीदी के हमारी देसी गल के पती देव को अपनी शादी का खर्च सुनकर जटका लग गया उनकी शादी का खर्च करीब करीब 3.5 करोड रुपे था और जब उन्होंने एक टॉटल खर्चा देखा तो उन्होंने कहा कि बस अब हो गई शादी 2018 में इनकी शादी हुई थी और ये खर्चा देख करना निक जीजू बहुत सादा परेशान है फिलाल तो और बॉलिवुड में दमदार वापसी करने के लिए तैयार है हमारे आमर खान अपनी लास्ट फिल्म लाल सिंग चड़ा की असवलता के बाद उन्होंने लंबे टाइम तक करीब 2 साल से उन्होंने कोई फिल्म नहीं किया है उन्होंने बताया कि उनकी अपकमिंग फिल्म की वो शूटिंग शुरू कर चुके हैं एक फरवरी से फिल्म की कहानी क्या होगी फिल्म का नाम क्या है यह अभी तक कुछ भी अनौंस नहीं किया है लेकिन हमारे लिए वो कुछ अच्छा लेकर आ रहे हैं ऐसा उनका कहना है बागियार इसके अलावा शारुक खान और केजी फेम यश एक साथ काम करते वे नजर आ सकते हैं कुछ रिपोर्ट्स की माने तो यश की आने वाली फिल्म टॉक्सिक के मेकर्स शारुक खान के साथ कॉलाब करने के लिए बात सीथ कर रहे हैं इसके अलावा हमारे शाहिद कपूर की अगर बात करू यार तो शाहिद कपूर के दिन पहले दिन अभी तक इसने 4,758 टिकेट की बिकरी कर लिए तो कुल मिला कर 13.26 लाक रुपे अभी तक फिल्म का कलेक्शन हो चुका है बागी आर जाते जाते आपको ये भी बता देती हो कि वरुन दवन की अगली फिल्म वीडी 18 का टाइटल हो फाइनल हो चुका है नाम बेवी जॉन रखा जाएगा इस फिल्म को जवान के डिरेक्टर एटली प्रिड्यूस कर रहे है वरुन के करियर किये फुल-on action फिल्म होने वाली है जिसे कलसी डिरेक्ट कर रहे है और ये भी साउथ के ही डिरेक्टर है इस फिल्म में वामिका गभी और कीरती सुरेश के अलावा विलन का रोल प्ले करने वाले है जैकेशॉफ तो ये था बॉलेवुड की टॉप फाइब कबरे मैं तो वरुन की इस फिल्म का ना बड़ा इंतजार कर रहे हूँ आपको कितना इंतजार है कमेंट्स करके जरूर बताएगा मिलेंगे आपको नेक्स वीडियो में इस वीडियो को लाइक और शेर करना बिलकुल मत बोल जाना